असलाम अलेकुम दोस्तों दूसरी ओडियाई मैच के लिए पाकिस्तान की कन्फरम प्लेंग 11 आ चुकिया और दोस्तों हम सबसे पहले आपको ब्रेकिंग निउस दे रहे हैं कि दो तब्दिलियां की गई हैं दोस्तों प्लेंग 11 आपको बताते हैं उनमें से आपको पता चल जागा है कि कौन सी दो तब्दिलियां आज एक और डेबियूटन प्लेयर पाकिस्तान के लिए खेलेंगे उपनिंग में जैसा आपको पता है के फखर जमान और इमाम उलहाग पाकस्तान के लिए ओपनिंग करेंगे इसके बाद तीसरे और चोड़ते नमबर पर कैप्टरन और वाइस कैप्टरन बाबर आजम और मुहम्मद रिजवान होंगे तानिश अजीज को एक और मोका दिया गया है जबके आसिफ अली की जगा अबदुल्ला श्वीक को डेब्यू करवाया जा रहा है दूसरे ओडियाई मैच में अहली तब दिली ये थी और इसके लावा फहीम अश्रफ पाकस्तान टीम का हिस्सा होंगे और शादाव खान भी पाकस्तान टीम के साथ दूसरा ओडियाई मैच खेलेंगे इसके लावा दस्वे नमबर पर एक चेंज की गई है के दोस्तो पाकस्तान की तरफ से मुहमद स्नैन को ड्रॉप करके हस्सान अली को शामिल कर लिया जाएगा दोस्तो एज गया है हारिस रॉफ के साथ क्योंके हारिस रॉफ ने पिछले मैच में दो विक्टे हासिल की थी इस वज़ा से उन्हें दुबारा खिलाया गया है और ग्यारवे प्लेयर होंगे शाहीन शाह अफरीदी जैसा के मैंने आपको पहले बताया के हारिस रॉफ को टीम मैनेजमेंट ने फैसला किया है कि दूसरे ओडिया मैच में भी खिलाया जागा क्योंके उन्होंने सबसे ज्यादा विक्टे हासिल की थी इस बारे में क्या राया हसन अली और अब्दुल्ला श्फीक वापिस आ चुके हैं क्या अब्दुल्ला श्फीक की जगा हैदर अली बैस्ट ओप्शन नहीं थे दोस्तों कमेंट करके बताईए और उमीद करता हूं कि वीडियो पसंदा ही होगी आपको वीडियो अगर पसं